हेलो बच्चों, very good morning all of you. How are you all? This is your ANURADHA MAM. Welcome to the TMIS Home Education UNIT-4 DAY-2 में आपका स्वागत है। तो बच्चों, पिछली कक्षा में हमने क्या पढ़ा था? एक ही मात्रा वाले शब्दों को पढ़ा था। तो आज की कक्षा में हम सबसे पहले कुछ शब्दों में उचित स्थान पर एक ही मात्रा लगाएँगे। तो उसके लिए हम ओपन करेंगे अपनी वर्कशीट नम वर्कशीट वर्कशीट की बुक हम ओपन करेंगे। वर्कशीट नंबर वन हमने उस दिन प्रश्न नंबर दो किया था, तो आज हम इसमें प्रश्न नंबर एक करने वाले हैं। तो आपको क्या करना है, इसमें चित्र देखकर नीचे दिए गए शब्दों पर एक ही मात्रा लगाई। तो आपको इन शब्दों में क्या करना है, एक ही मात्रा लगा लेना है। शर लिखा है तो शेर, कला, केला, मज, मेज, बलन, बेलन, पड़, पेड़, नवला, नेवला। तो इस तरह से आपको एक ही मात्रा लगाकर जो वर्कशीट नंबर वन है कंप्लीट कर लेनी है। तो आइए अभी हम आगे बढ़ते हैं। तो कुछ शब्द संसार देख लेते हैं ना। शब्द संसार के लिए हम क्या देखेंगे, जो हमारी पाठ्य पुस्तक की बुक है इसमें शब्द संसार दिए गए हैं। शब्द संसार के लिए हम S R number ten open करेंगे। तो एस आर नंबर टेन में आपको शब्द संसार दिए गए हैं। तो आपको ये शब्द संसार डेली एक बार रीड करते रहना। ये कौन से शब्द होते हैं जो हमारी कहानी कविता में बार बार आते रहते हैं। वाह, वाह, यह, यह, और, और, वह, वह, बहुत, बहुत, बस, बस, अब, अब, साथ, साथ, अपने, अपने, के, के, सबने, सबने, उनके, उनके, सभी, बाकी, बाकी, हैं, हैं, मैं, मैं। तो इस तरह से आपको इनके सारे जो शब्द संसार के शब्द हैं वो सब आपको रीड कर लेने हैं। तो अभी हम आगे बढ़ते हैं। तो अभी हमने शब्द संसार के शब्द पढ़े। तो आइए देखते हैं कार्य पुस्तिका। कार्य पुस्तिका में अभी हमने वर्कशीट नंबर एक का प्रश्न नंबर एक किया था। अभी हम वर्कशीट दो देख लेते हैं, डब्ल्यू एस दो देख लेते हैं। प्रश्न नंबर एक, बॉक्स में दिए गए शब्दों को खोजकर गोला लगाइए। तो आपको क्या करना है, बॉक्स में दिए गए शब्दों को खोजकर उसमें गोला लगाना है। जैसे कि घूमने, और और कहाँ पे लिखा है? मेरे देश का नाम भारत है। मैं विदेश भी घूमने जाता हूँ। वहाँ सभी लोग अलग अलग प्रकार की भाषाएँ बोलते हैं। वहाँ देखने के लिए कई दर्शनीय स्थल हैं। रूस, जापान, अमेरिका जैसे कई देशों के लोग भी मिलते हैं। भारत के समान दूसरे देशों का खान पान भी स्वादिष्ट और स्वादिष्ट और लजीज होता है। इतना ही नहीं, दुनिया में सभी लोग साथ मिलकर प्रेम से रहते हैं। जिस तरह से मैंने आपको दो शब्दों में सर्कल करके बताया है, इस तरह से आपको बाकी के सारे शब्दों में भी सर्कल कर लेना है। फिर है प्रश्न नंबर दो, रेखांकित शब्द के सही अर्थ पर सही का चिन्ह लगाइए। तो सभी देशों ने विकास करने की ठानी। विकास यानी कि आगे बढ़ना या ठहरना, तो आगे बढ़ना। फिर है भारत क्या है, हमारा देश है या दूसरे का देश है? तो भारत हमारा देश है। अभी हम प्रश्न नंबर तीन बाद में करेंगे, है ना। अभी हमने प्रश्न नंबर एक कर लिया और प्रश्न नंबर दो कर लिया। अभी हम आगे बढ़ते हैं। तो अभी हमने वर्कशीट नंबर टू का प्रश्न नंबर एक और दो किया। अभी हम देखते हैं हमारी पाठ्य पुस्तक। तो पाठ्य पुस्तक में हम ओपन करेंगे देश विदेश, एस आर नंबर टू, देश विदेश। तो इसको हम रीड कर लेंगे पेज नंबर फिफ्टी फाइव पे। पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण, पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण, सभी जगह बसे हैं देश, सभी जगह बसे हैं देश। भारत अपना है देश, भारत अपना है देश, बाकी सब कहलाते विदेश, बाकी सब कहलाते विदेश। मतलब कि पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण जो चारों दिशाएँ होती हैं, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, सभी जगह बसे हैं देश। तो सभी जगह पर कोई ना कोई देश बसा हुआ है। भारत अपना है देश, जो भारत देश है वो अपना देश है, बाकी सारे जो देश हैं वो विदेश कहलाते हैं। रूस, चीन, जापान, अमेरिका सब में बसते लोग अनेक। रूस है, चीन है, जापान है, अमेरिका है, सब में बसते लोग अनेक, मतलब बहुत सारे लोग बसते हैं। खान पान, पहनावा, त्योहार, सभी देशों की भाषा अनेक। जो खान पान है, पहनावा है, त्योहार है, सभी देशों की भाषाएँ अनेक प्रकार की हैं, यानी कि अलग अलग हैं। हर देश की मतलब कि एक ही नहीं है, कई अनेक प्रकार की हैं। हर देश की अलग कहानी, हर देश की अलग कहानी, दया प्रेम की बात है मानी। हर देश की अलग अलग कहानी होती है, हर देश में कुछ नया होता है, कुछ अलग होता है। दया प्रेम की बात है मानी, दया और प्रेम की बात मानते हैं। अपने ज्ञान परिश्रम से, अपने ज्ञान परिश्रम से, ज्ञान यानी बुद्धि और परिश्रम यानी कड़ी मेहनत, अपनी बुद्धि और कड़ी मेहनत से विकास करने की सबने ठानी। तो सभी लोगों ने मिलकर क्या किया, अपने बुद्धि और परिश्रम से यानी कि कड़ी मेहनत से विकास करने की सब मिलकर सबने ठानी।
फिर यहाँ पर लिखा है, यह भी जाने में स्पेन में ला टोमाटीना ला टोमाटीना नाम का त्योहार मनाया जाता है, जिसमें टमाटर की होली खेली जाती है, जिसमें टमाटर की होली खेली जाती है। तो हमने ऐसा नंबर टू में देश विदेश की कहानी पढ़ी, है ना? तो अभी हम आगे बढ़ेंगे और देखते हैं ऐसा नंबर थ्री में क्या है। ऐसा नंबर थ्री में यहाँ पर शब्दावली के शब्द पढ़ लेते हैं। शब्द शब्दावली, ऐसा नंबर थ्री शब्दावली। भारत तो भारत क्या है? हमारा देश है। खान पान खान पान यानी भोजन और जल, जो भी हम खाना खाते हैं। पहनावा यानी कि वहाँ की पोशाक। प्रेम यानी कि प्यार। परिश्रम परिश्रम यानी मेहनत, बहुत काम करना, मेहनत या बहुत काम करना या कठिन परिश्रम करना। पूरब, एक दिशा, पूरब क्या है? एक दिशा है जो जहाँ से सूर्य उदय होता है, उगता है। फिर आओ समझें, आओ समझे में दिशा ज्ञान दिया गया है। चारों दिशाओं के बारे में जानना दिशा ज्ञान कहलाता है। यहाँ पर देखो चार दिशाएँ दी गई हैं, पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण। पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण। उत्तर पूरब में क्या है? सूरज पूर्व दिशा से निकलता है। पश्चिम में क्या है? सूरज पश्चिम दिशा में अस्त होता है। उत्तर में क्या है? हिमालय है और दक्षिण में हिंद महासागर है। तो यहाँ पर इस तरह से चार दिशाओं का, चारों दिशाओं के बारे में बताया गया है। अभी हम आगे बढ़ेंगे। बच्चों, आज हमने शब्द संसार के शब्दों को पढ़ा तथा देश विदेश की कविता को भी पढ़ना सीखा। अगली कक्ष में हम कविता का अर्थ समझेंगे, है ना? तो अभी आपका होमवर्क क्या है? तो अभी आपको होमवर्क में क्या करना है? जो हमने देश विदेश कविता पढ़ी है तो उसे हमें रीड करना है, ओके? अच्छे से रीड करना है और घर पर पढ़ के सुनाना है। अभी आपको इसमें जो भी समझ में नहीं आता है तो आप हमसे डाउट कॉर्नर पे पूछ सकते हैं। Thank you, जय हिंद, have a good day.